हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ZEE ENTERTAINMENT LTD पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में पॉजिटिव माहौल आपको देखने को मिल रहा है। ये पॉजिटिव माहौल क्यों देखने को मिल रहा है, क्या कुछ इसकी अपडेट निकल के आ रही है और क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रहने वाले हैं, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जब भाई मार्केट क्रैश हुआ तो ये स्टॉक भी क्रैश हुआ था, लेकिन दोनों दिन पॉजिटिव माहौल आपको देखने को मिला है। इसका रीज़न क्या है, कुछ अपडेट निकल के हमारे सामने आ रही है, वो हम देखते हैं। फिलहाल हम अपडेट पे आ गए, अपडेट को समझते हैं। ZEE ENTERTAINMENT को बोर्ड से मिली 2000 करोड़ फंड जुटाने की मंजूरी, स्टॉक 7% उछला। भाई अब ये अपना, क्योंकि सोनी के साथ इसकी पार्टनरशिप होनी थी वो कैंसिल हो गई थी, उसका बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट आपको स्टॉक पे देखने को मिला है। लेकिन अब बोर्ड की बैठक में इन्होंने 2000 करोड़ का भाई फंड जुटाने को मंजूरी मिल गई है, तो जिस वजह से आपको पॉजिटिव माहौल देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं चार्ट पे और समझते हैं कि कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। हम समझते हैं कि कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ पे जब स्टॉक 163 का ब्रेकआउट कर देगा तो फिर ये स्टॉक जाता हुआ नजर आएगा आपको 208 पे। अगर इसका ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर भाई टेंशन खत्म होने की तरफ बढ़ जाएगा स्टॉक, क्योंकि स्टॉक में बहुत ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिल गई है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस लेवल पे आया हुआ है। यहाँ पे वीकली चार्ट मैंने ओपन कर लिया और वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग तो भाई आप देख सकते हो स्पॉट पे हैमर बनी है, तो आने वाले टाइम में हो सकता है लॉन्ग टर्म में ये रिटर्न दे दे, तो स्टॉक पे आप नज़र बना के रख सकते हो। लेकिन भाई इन्वेस्टमेंट ध्यान से करना और खुद ही एनालाइज के बाद ही करना। और यहाँ पे स्पॉट समझते हैं, यहाँ पे जो स्पॉट रहेगा वो 129 का रहेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता तो ये इसका 110 का सेकंड सपोर्ट रहने वाला है। ये लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इनको ध्यान में रख के आप ट्रेड कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स, इन्वेस्टमेंट से पहले, ट्रेड से पहले खुद के एनालाइज जरूर कर लेना और अपने सलाहकार से सलाह लेके इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि इस वीडियो का motive only for education purpose है।